दोस्तो आज की वीडियो में हम निकालने वाले हैं जो पायर हमारा रहता है जहाँ पायर की जो कैप होती है उसकी क्वांटिटे निकालने वाले है सबसे पहले समझो पायर होता क्या है सामने आप देख रहे हो इसे हम पायर बोलते हैं एक साइड विजिट आपकी रहने वाली की जो वीडियो रहने वाली है quantity निकालना सिखाऊँगा आपने देखी होंगी वीडियो खुद आती भी होगी लेकिन आज जो तरीका में बताऊँगा सिंपल तरीका है और within minutes आप quantity निकाल सकती हो किसी पायर की या पायर कैप की तो इसमें difference क्या होता है दिक्कत क्या आती है दो तीन किसम के यह आते है जो आपका पायर रहता है आपका circular भी रहता है रेक्टेंगुलर भी रहता है और वैसे ही पायर की दो तीन shapes आती है तो दोनों वीडियो देखनी है आपको knowledgeable वीडियो रहने वाली है सीडी स्टार्ट है तो continue वीडियो देखते रहो लेकिन उससे पहले प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बैल आइकन ज़रूर दोबालो देखो drawing समझ ली आदा काम वहीं हुमारा complete हो गया तो इसकी real drawing भी थी लेक समझना एक आपको कभी भी पायर कैप दिखेगा कुछ ऐसा होगा ऐसी उसकी शेप होगी यहां से 10 लांट होगा ठीक है और नीचे उसके circular जो पायर होगा ठीक है मतला ऐसे और circular पायर कुछ शेप होती है आपको ऐसे trapezoidal form में दिखेगा ऐसे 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 और नीचे आपका व थोड़ा 3D में दिखा देता हूँ ड्रोइंग थोड़ी गंदी इतने अच्छी नहीं है लेकिन आप समझ जाओगे देखो इसी को यहां इसको जो भी लेलो तो यह हमारा पायर है यह ऐसे आ गया ठीक है और ऐसे उसकी जो बेट है वो दो मीटर है clear बाकी इसमें हम ड्रोइ किया रहा हमारा नीचे वाला हिस्सा है उसकी ऊपर वाले की बाद में निकालते है पहले इस हिससे की निकालते है यह simple formula है कुछ नहीं है drawing पढ़ना आना चाहिए बाकी तो वही 8th के फारमूलें तो length into birth into height यह हमारा formula रहेंगा rectangular है तो इसमें length हमारी हो गई कितनी इसको पहले 3 meter 6 meter और यहां से यहां यह दो अलग लग portion है यहां से यहां rectangular बंता है अगर हम इसको काड़ें तो एक meter है और यहां से यहांग इसकी height 0.5 meter है मतलब अगर मैं दिखाओं इस section को काटेंगहे तो कुछ एसा हमें देखेगा ऐसी उसकी होती है ठीक है जैसे आपने स्टार्टिंग विडियो में देखा तो जो जब मैं लाइब साइट पर आपको विजिट करवाऊंगा अभी ब्रिज पाइल हाइवे इसी पर रहने वाली है बिल्डिंग का बहुत सिखा लिया आपको अभी इस पर कर लेते ह जिसने बिल्डिंग और टनल का सीखने है हजार प्लस वीडियो चैनल में पढ़ी है फ्री में पढ़ी है तो लेंथ आगी बिड़ आगी टू मीटर और हाइट इसको आगया हो ना 24 एम क्यूब हमारी कितनी कॉइंटि लगी 24 एम क्यूब हमारी कॉइंटि लगी और एक लाता है उपर वाले हिस्से को समझना तो उसके लिए दो पार्ट में हम इसको डिवाइड करेंगे सबसे पहले इसको देखना यह उपर का जो हिस्सा है यह हमारा रेक्टंगलर बन गया है तो सिंपल हो जाएगा निकालना और नीचे का यह अलग सा हिस्सा इसकी तरह है मतल ले लिए तो पार्ट वन क्या कहता है यह हमारा पाइर के निकल की क्वाइटी अभी पाइर कैप की ठीक है तो पाइर कैप की यह लेंथ डेक्टंगलर लेंथ ब्रेट्थ हाइड लेंथ कितनी है यह दर से लेके दर कितना है शिक्स और विड्थ कितनी है इसकी विड्थ यह वाली है जो पायर की ठीक है वो है 2 मेटर 6 मेटर हो गया 2 मेटर और हाइट कितनी है वो है 1 मेटर तो हमें हो गया 12 MQ 12 MQ हमारा कितका पार्ट 1 का आएगा quantity दूसरे पार्ट में चलते हैं दूसरा पार्ट थोड़ो समझना है दूसरे पार्ट में कैसे quantity निकाली है उसका फार्मूला लाता है sum of parallel side divided by 2 into height into width simple formula जो 8 में करता है कि sum of parallel side क्यों देखो ये वाली देखो आगर हम इसको 3D देखे ये वाला हिस्सा और इधर वाला इसके निचे वाला हिस्सा मतलों ये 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 अगर देखो में यह तर बनाता हूँ ये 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 इसे इधर होगा एक सेम ऐसे इधर होगा ठीक है तो यह वह जे पहले साइड आगे दुनों की तो इनका क्या करना है सम करना है इनका सम कैसे होगा मैं बताता हूं आपको इनका सम होगा इनका 3 मीटर ये नीचे है पूरा वो लिख दिया मैंने मैंने इधर सिंपल पहले कर दिया है 3 प्लस यह हिसा यह मतलब यह यहां से यहां कितने है 6 मीटर तो वो 6 तो टोटल कितना होगा 9 9 समा पहले साइड होगया डिवाइड बाइ 2 clear और हाइड कितनी है इसकी हाइड यहां स यहां तक है 0.5 मीटर मदब 500 तो लिख दिये मैंने 0.5 मीटर में करनवर्ट कर लिया हाइड और विट्थ कितनी है यह यह जैसे उपर विट्थ सी 2 मीटर यह वाली वह कितनी होगी 2 मीटर ही है तो यह आगे 2 तो इसको हमने डिवाइड किया इसको इधा लिखा इधर यह 4.5 हमारी quantities की है ठीक है मतलब 24 mq वो पायर की आ गई 12 यह नीचे उपर वाले पार्ट की 4.5 तो टोटल हो गई 40.5 mq हमारा concrete किसमें उस पायर में और पायर काप में लगेगा फिर इसमें सरीया भी रहता है कुछ लोग सरीय की calculation करते हैं क्योंकि इसमें dense सरीय रहता है और उसका वालियूम तो माइनस होना चाहिए लेकिन quantity में थोड़ा ही फरक पड़ता है उतना वेस्टे कर लेते हैं billing में यह दिक्कत आती है साइट पर कोई नहीं सा तो वो छे से साथ MQ बलाते है अभी आपको देखो TM किसी साफ समगा होगा आपने तो quantity देनी होती है आपने सीधा बोल देना है 40.5 MQ मतलब 40 MQ हमारी quantity है जी आज तो 40 MQ आ जाएंगे जब जो भी quantity आगे बिच्छ होती है वो कर लेते है आप बता सकते हैं नेच्ट अभी हम चलते हैं अगले प्रोसेस पर तो यह दखो हमारा अभी यह वाला हो गया अभी यह इस पर आते हैं तो इसमें जो हमारा पायर है नीचे वाला एक कोशन मेरे को कॉलूम और पायर का पूच्छा सब अलग से मैं आपके लिए लिए ले आ पाइअ पायर वालते हैं πया ऑर स्केर हमारा फार्मूला रहते हैं सिम्पल फंड तो पाई क्या हमारी 3.14 अर क्या हमारा तो हमने इसका आर मेरे को दिया पॉइंट फाइव मलब पांसो एमेम उसका रेडियस है तो लेडियस लिख दिया के जगा मेटर डाया दे दिया होगा उसको रेडियस कर लेना पॉइंट जीरो पॉइंट फाइव का स्केर कर देंगे एच कितना हाइड कितनी है आठ मेटर तो यह आ गया हमारा 6.28mq मतलाब सिर्फ فार्मूले का फर्रक पढ़ा सर्कुलर हो सकेर का फार्मूले का देना वलियूम का Clear? और ऊपर में क्या करना है ऊपर में जैसे मैंने बताया इसमें क्या था इधर rectangle था इधर बाकि सेम शेप है तो उसके लिए हम क्या करेंगे सेम फार्मूला फंडब मारेंगे देखो फार्मूला क्या रगएगा समा पैरलर साइड डिवैड बै टू इंटू एच और डवलिव तो इसके लिए देखो समा पैरलर साइड एक यह है और वो है तो 6 प्लस 2 कर देंगे 6 प्लस 2 डिवैड बै 2 कर दिया इंटू क्या बोलते है उसकी हाइड कितनी है 1 मीटर है वो 1 मीटर यहां लिख दी और जो विड्थ है मतलब विड्थ कितनी है 2 मीटर मतलब यह मत समझे ना कि इसका ले रहा हूँ मतलब simple दोनों आपने समझ लिया कि दोनों में कैसे हम निकालती है कि कितनी हमारी कॉंट्टी आईगी ऐसे इसकी shattering की भी calculation की जाती है इसका BVS भी होता है तो जो आपको चाहिए आपको comment करने वो आपके लिए हाजिर हो जाएगा free में तो बस आप channel को subscribe करके रखो दोस्तों कहाँ share रखो और comment जुरूर करो और like करो यार थोड़ी motivation मिलती है और वीडियो आपके लिए लाएंगे और जो question होगे वो clear करेंगे Thank you